नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे mammography के बारे में। Mammography क्या होता है, इसके इंट्रोडक्शन, इसकी हिस्ट्री, इंडिकेशन, कॉन्ट्रा इंडिकेशन और anatomy of breast, equipment of mammogram, types of mammogram, standard technique, mammographic view और एडिशनल व्यू और इसमें क्या आर्टिफैक्ट्स आते हैं, वो सारी चीज़ें आज इस वीडियो में हम जानेंगे और कवर करेंगे। तो सबसे पहले हम इसके इंट्रोडक्शन के बारे में डिस्कस करते हैं। दोस्तों, मेमोग्राफिक एक ऐसा टेक्निक है जिसमें लो डोज ऑफ एक्सरे यानी कि केवीपी लो होता है और एमए हाई होता है और इससे हम ब्रेस्ट टिश्यू को देखते हैं। और इसमें अगर कोई भी एबनॉर्मलिटी होती है जैसे कि कैंसर, सिस्ट या अदर कोई भी प्रॉब्लम होती है उसको डिटेक्ट करते हैं। डॉक्टर के के कंसल्ट पे या डॉक्टर के सजेशन पे mammography किया जाता है। हिस्ट्री ऑफ mammography. दोस्तों, सबसे पहले एक जर्मन सर्जन थे जिनका नाम था अल्बर्ट सैलेमोन। उन्होंने फर्स्ट टाइम एक्सरे यूज किया था ब्रेस्ट टिश्यू को देखने के लिए। लगभग सौ साल पहले उन्होंने ये सब किया था। जो मॉडर्न मेमोग्राफिक टेक्निक आई थी वो लगभग 1960 के दशक में आई थी और अभी के जो मॉडर्न जो करंट टाइम में जो मेमोग्राफिक टेक्निक यूज होता है वो 1980 और 1990 के दशक में जो टेक्निक यूज होती थी उससे काफ़ी अलग है और काफ़ी एडवांस है। दोस्तों, यहाँ पे दो टर्म्स हैं यानी दो वर्ड्स हैं, जैसे इंडिकेशन और कॉन्ट्रा इंडिकेशन। इसको ध्यान से समझिएगा आप। इंडिकेशन, किसी भी चीज़ का इंडिकेशन वो कंडीशन होता है जिस टाइम में हम उस चीज़ के लिए जाते हैं। जैसे कि mammography का इंडिकेशन यानी हमें कौन सी प्रॉब्लम होगी तो हम mammography कराने के लिए जाएंगे डॉक्टर या जो भी रेडियोग्राफर होते हैं उनके पास। तो इंडिकेशन जो होता है mammography का वो है pain, swelling, tenderness, calcification, benign या malignant tumour, lymph node enlargement, nipple discharge. ये सारी चीज़ें mammography की इंडिकेशन है। अगर ऐसा कोई भी सिम्टम्स अपीयर होता है तो हम mammography कराने के लिए जा सकते हैं। दूसरा होता है कॉन्ट्रा इंडिकेशन। कॉन्ट्रा इंडिकेशन का मतलब होता है कि हमें कब नहीं जाना चाहिए या कब ये जांच नहीं करा सकते। तो उसमें ब्रेस्ट इम्प्लांट आते हैं। अगर कोई भी ब्रेस्ट इम्प्लांट है जैसे सिलिकॉन या कोई भी चीज़ का इम्प्लांट अगर पेशेंट करा हो रखा होता है तो उस कंडीशन में हम mammography नहीं कर सकते। लार्ज पैपेबल मास यानी कि आपके ब्रेस्ट में कोई ऐसा पैपेबल मास है जो बहुत ही बड़ा हो, उस कंडीशन में हम mammography नहीं करा सकते।
उसके बाद आता है इन्फ्लामेशन। जैसे कि अगर आपके ब्रेस्ट में कोई भी ऐसा इन्फ्लामेशन जैसा कंडीशन आता है, उस कंडीशन में mammography नहीं करा सकते। Severe nipple discharge, women with reproductive age, pregnancy इत्यादि केसों में आप mammography नहीं करा सकते। दोस्तों, जब हम किसी भी पार्ट का CT scan, MRI, x-ray, mammography या कोई भी जांच अगर कराने जाते हैं तो उसके एनाटॉमी के बारे में हमें जानकारी होना चाहिए कि हमें उस रेडियोग्राफ में या उस मैमोग्राफ में क्या हमें देखना है, वो दिख रहा है या नहीं, इसके लिए हमें एनाटॉमी की जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पे हम जब ब्रेस्ट की बात करते हैं, mammography यानी ब्रेस्ट, तो उस कंडीशन में ब्रेस्ट की एनाटॉमी जो है जाननी बहुत ज़रूरी होती है। यहाँ पे ब्रेस्ट में जो जो चीज़ें होती है मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक एक करके। एक्सिलरी लिम्फ नोड होता है, फैटी टिश्यू होते हैं ब्रेस्ट में, उसके बाद लेब्यूल्स आते हैं जिसमें कि मिल्क प्रोडक्शन होता है, एरियोला जो डार्क सर्किल होती है निप्पल में, जो डार्क पिगमेंट कलर की होते हैं उसको एरियोला बोलते हैं। उसके बाद आता है डक्ट्स और निप्पल। निप्पल जो होता है मिल्क के लिए आउटलेट होता है, डक्ट्स जो होता है लो, लोब्यूल से मिल्क कलेक्ट करके निप्पल तक लाता है। उसके बाद होते हैं फाइब्रस टिश्यू जो ब्रेस्ट को सपोर्ट प्रोवाइड करते हैं, वेट की वजह से ज़्यादा अप एंड डाउन जो होते हैं उसको सपोर्ट देते हैं ये नीचे की तरफ से। उसके बाद इसके सपोर्टिंग जो भी pectoralis minor muscle, pectoralis major muscle, fascia और रिब्स, ये सारी चीज़ें जो होती हैं। Mammography करते टाइम जो भी इक्विपमेंट यूज होते हैं वो कुछ इस तरह से होता है, वर्टिकल स्टैंड में अरेंजमेंट होते हैं, जो भी एक्सरे ट्यूब या डिटेक्टर या उसके सपोर्टिंग जो भी इक्विपमेंट होते हैं वो वर्टिकल स्टैंड पे होते हैं। इसमें एक्सरे ट्यूब जो है सबसे ऊपर होता है, कंप्रेशन प्लेट और ब्रेस्ट सपोर्ट प्लेट, और उसके बाद ग्रिड्स आते हैं और उसके नीचे होता है रिसेप्टर। तो जो ब्रेस्ट कंप्रेशन और ब्रेस्ट सपोर्ट जो प्लेट है उसके बीच में ही ब्रेस्ट को रखा जाता है, कंप्रेशन प्लेट से ब्रेस्ट को कंप्रेस कर दिया जाता है। Mammography एक्सरे ट्यूब जो होता है वो केवल कैरेक्टरिस्टिक एक्सरे प्रोड्यूस करता है, अदरवाइज जो नॉर्मल एक्सरे ट्यूब होते हैं वो दो प्रकार के एक्सरे प्रोड्यूस करते हैं, कैरेक्टरिस्टिक और ब्रेमेस्टर लंग्स। लेकिन mammographic x-ray tube only characteristic x-ray produce करता है। 20 से 30 के बी पी यूज करते हैं।
एक्सरे ट्यूब को बनाने के लिए हम बेरिलियम विंडो और या फिर बोरोसिलिकेट ग्लास को यूज करते हैं। इसमें एस I D जो होता है 60 से 80 सेंटीमीटर रखा जाता है। फोकल स्पॉट जो होता है वो 0.1 mm से 0.3 mm के बीच में होता है। mammography के लिए पेशेंट को प्रिपेयर करने के लिए कुछ इंस्ट्रक्शन और कुछ गाइडलाइन होते हैं, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, उसको जानना ज़रूरी है। सबसे पहले हमें पेशेंट को वर्बली और रिटन इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं। mammography की जो शेड्यूल होती है वो मेंस्ट्रुअल साइकिल के क्लोज नहीं रखा जाता, इससे पेशेंट को प्रॉब्लम हो सकता है। पेशेंट को टेस्ट के दिन लोशन, पाउडर या डिओड्रेंट लगाने से मना किया जाता है, आप उसको अवॉइड करके जाएं अगर आपको mammography कराना है तो। हॉस्पिटल गाउन दिया जाता है, वहाँ पे हॉस्पिटल गाउन पहनकर ही एक्सरे या जो भी mammography है उसको कराएं। mammography कराते समय लगभग पंद्रह मिनट तक आपको खड़े रहना है, तो आप इस तरह से प्रिपेयर होके जाएं ताकि आपको पंद्रह मिनट खड़े होने में प्रॉब्लम ना हो। पेशेंट को अच्छी तरह से समझा दिया जाता है कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप टेक्नीशियन, रेडियोग्राफर या जो भी वहाँ पे ऑन ड्यूटी वर्किंग स्टाफ हो उसको आप बता दें। इस टेस्ट में पेशेंट के कमर से ऊपर तक की सारे कपड़े को निकाल दिया जाता है, तो आप मेंटली इसके लिए प्रिपेयर होके जाएं। इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी पुरानी रिपोर्ट हो जो भी, उसको आप डॉक्टर के पास ले जाएं या जो भी वहाँ पे वर्किंग स्टाफ हो उसको आप दे दें, ताकि आपकी जो रिपोर्ट है वो बहुत ही अच्छे तरीके से पुराने और नए दोनों रिपोर्ट को देखकर कंक्लूजन करके अच्छे से डॉक्टर रिपोर्ट बना सकें। टाइप्स ऑफ मैमोग्राम। mammography के दो टाइप्स होते हैं, screening मैमोग्राम या डायग्नोस्टिक मैमोग्राम। screening मैमोग्राम वो मेथड होता है जिसमें कि पेशेंट को कोई भी प्रॉब्लम ना हो, बस वो जांच के लिए ऐसे screening के लिए जाए ताकि उन्हें कोई अगर प्रॉब्लम हो तो पहले ही पता लग जाए। दूसरा होता है डायग्नोस्टिक मैमोग्राम, यानी कि प्रॉब्लम पहले से पता हो और उसको देखने के लिए कि ब्रेस्ट में लंप है या कोई और कैल्सिफिकेशन है या कुछ और तरह के पैथोलॉजी है, उसको देखने के लिए डायग्नोस्टिक मैमोग्राम करते हैं। दोस्तों, mammography जो होती है वो दो टाइप की होती है, डिजिटल mammography और एक होता है कन्वेंशनल mammography जो एक्सरे के द्वारा होता है। डिजिटल mammography को फुल फील्ड डिजिटल mammography बोलते हैं। इसमें जो होता है कन्वेंशनल और डिजिटल में ये अंतर होता है कि पहले के जो mammography होते थे उसमें एक्सरे फिल्म यूज किए जाते थे और डिजिटल mammography में फिल्म की जगह पे एक्सरे डिटेक्टर यूज किए जाते हैं, जो कि काफ़ी अच्छा रिजोल्यूशन और कॉन्ट्रास्ट देता है।
यहाँ पे आप इमेज में देख सकते हैं पुरानी ओल्डर फिल्म टेक्नोलॉजी और नए डिजिटल mammography में अंतर आप क्लियर देख सकते हैं कि कितना कॉन्ट्रास्ट और रिजोल्यूशन जो है काफ़ी बेटर है डिजिटल में। और अभी के टाइम में लगभग सभी जगह डिजिटल mammography होता है। मैमोग्राफिक व्यूज़, दोस्तों जब हम mammography करते हैं तो उसमें कुछ पोजीशन और व्यू होते हैं जिससे कि हमें एक डिफाइन पैथोलॉजी को कैप्चर कर सकें। तो इसमें जो व्यू होते हैं, जो फेमस व्यू है, जो सीसी व्यू जिसको क्रेनियोकाउडल व्यू भी बोलते हैं, इसके अलावा एमएलओ व्यू आता है और उसके अलावा एडिशनल व्यू भी होते हैं जैसे कि extended CC view, extended CC view, medial lateral rotation, true lateral view, axillary view, cleavage view, paddle compression view, magnification view, echo view for breast implant. View कुछ इस तरह के हैं, आप इमेज में देख सकते हैं। अलग-अलग व्यू हैं और अलग-अलग ब्रेस्ट को कंप्रेस करके या लेटरल घुमा के इस तरह से हम एक्सपोज करते हैं और इमेज को कैप्चर करते हैं। यहाँ पे कुछ स्क्रीन पे आपको व्यू के रेडियोग्राफ है यानी मेमोग्राफ है, आप इसमें देख सकते हैं। क्लीवेज व्यू है, मैग्नीफिकेशन व्यू है। आर्टिफैक्ट्स इन mammography, आर्टिफैक्ट्स का मतलब ये होता है कि हमें इमेज के अलावा जो कुछ भी इंफॉर्मेशन या कोई भी इमेज में डिग्रेडेशन आता है उसे आर्टिफैक्ट बोलते हैं। तो इसमें कुछ आर्टिफैक्ट होते हैं, बेली फोल्ड आर्टिफैक्ट्स, जैसे कि अगर कोई फैटी पेशेंट है उसकी बेली फोल्ड है तो उसकी वजह से आर्टिफैक्ट्स आ सकते हैं जो कि इमेज में उसकी कोई ज़रूरत नहीं होती है। Pectoral muscle fold artefacts, side से जो पेक मसल जो होते हैं वो फोल्ड हो जाते हैं, उसकी वजह से भी आर्टिफैक्ट्स आते हैं। दोस्तों वीडियो बनाने के लिए मैंने जो रेफरेंस लिया था वो रेडियोपीडिया, के थाइलन और क्लार्क्स बुक से मैंने जो कुछ भी इसमें आपको इन्फॉर्मेशन दी वो यहाँ से मैंने लिया था।